इस लेक्शेर में हम बात करेंगे एक्स्प्रेशन के उपर इसके अंदर जो के थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स जिरूर है लेकिन अगर आप उसको इस्तमाल करना जान जाए तो आप बहुत ज़ादा टाइम सेव कर सकते हैं और बहुत सी कॉम्प्लेक्स एनिमेशन आप जस्ट एक कमांड से बना सकते हैं तो बिसिकली एक्स्प्रेशन का यूज जो है वो मैं अभी आपको बताता हूँ लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा एक्स्प्लेक्स कर दूँ कि पर बने बनाए भी मिलेंगे और आप उनकी प्रॉपर्टीज में जाके उनकी वैल्यूज को चेंज करके भी काम चला सकते हैं और कुछ एक्स्प्रेशन इस तरह के हैं जो कि आपको खुद से कमांड लगानी पर सकती है और आपको मल्टीपल कमांड्स देनी पर सकती है तो उसमें थोड़ी सी प्रोग्रामिंग इन्वाल्व है अब इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपको जावा स्क्रिप्ट आता हो या फिर आपको प्रोपर प्रोग्रामिंग की कमांड्स बता हो उसके बगएर भी आपका काम चल सकता है क्योंकि जैसे कि मैंने पहले बताया कि आपके पास कुछ बाइड डिफॉल्ट भी इसमें कु और बताता चलूँ के एक तो आपका ये टाइम बचाता है जैसे मैं आपको पहले बताया बहुत जादा कंपलेक्स एनिमेशन बहुत जादा हैم टेकिंग एनिमेशन आप बहुत कुझ ली हैं आप टिफॉरंट प्रापर्टीज को लिंक कर सकते हैं आप इनफोग्राफिक् इससे create कर सकते हैं और multiple layers पे आप एक साथ मतलब एक ही command से complex animation बना सकते हैं और further इन commands को इन presets को आप save करके आगे भी use कर सकते हैं अगर अभी भी आपको expression के उपर जादा clarity नहीं है तो इस वक्त हम इसको practically करके भी देखेंगे और हम यह करते हैं कि हम एक counter बनाते हैं जो के हम expression से बनाएंगे ना के हम उसको manually animate करेंगे तो आइए इसको हम देखते हैं तो जैसे के हमने एक counter बनाना है यहाँ पर इस वक्त और उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर text में लिख लेता हूँ और हम इसको 0 से start करते हैं या फिर हम 1 से start करते हैं चले हम 0 रखते हैं ताकि 0 से लेके हम इसको 10 seconds पर लेके जाएंगे इसकी alignment हम कर लेते हैं यहाँ पर align का मेरे पास horizontal, vertical दोनो alignment मैं इसको center कर लिया है screen के और इसके बाद मैं इस पर एक effect apply करूंगा जो कि है slider control जो कि इसको control करेगा इसकी numerics values को और इसको double click करता हूँ मैं इसके उपर आप देख सकते हैं मेरे पास effects में इधर slider control add हो चुका है इसके slider control मैं इसके apply कर दिया है और मैं इस text की source में जाता हूँ और यहाँ पर मैं अगर alt के साथ इसकी stopwatch पर click करूं तो मेरे पास एक यहाँ पर window खुल जाएगी अब आप देख सकते हैं आप यहाँ पर type कर सकते हैं और यह basically इधर ही आपको अपने expression का जो भी code होंगे वो य जाद रखनी की उस तरह से जुरुत नहीं है आप कहीं से भी इसको use कर सकते हैं और अगर आपको basic idea हो तो आप अपनी values को change करके different expression apply कर सकते हैं तो अभी हमने इसको animate करना यहाँ पर और source text पे मैंने इसका expression इसका on कर लिया है फिलहाल मैं इसका जो मेरे पास expression source text जो है यहाँ यहाँ पर इसके साथ एक चोटा सही spiral बना रहा है और जिसका मतलब है कि मैं इसको link कर सकता हूँ यहाँ पर effect में मैं इसको link करूंगा slider के साथ और आप देख सकते हैं यहाँ पर अब जो है expression बतल चुका है मैं यहाँ पर keyframes add करता हूँ और slider की value मैं यहाँ से लेके 10 seconds तक हम इसको animate करते हैं और 10 seconds पर मैं इसकी value कर देता हूँ 10 इसको play करके देखते हैं और आप देख सकते हैं कि इस तरह से जब हमने इसकी value को animate किया हमने इसको slider को exactly 10 seconds के keyframe पर जाके हमने यहाँ पर 10 की value add की यहाँ पर और आप देख सकते हैं कि 0 से लेके यह 10 seconds तक आपका यह यहाँ पर counter चल रहा है जोके per second के हिसाब सही move हो रहा है लेकिन आप देख सकते हैं कि इसके आगे जो हमारे पास और points में digit आ रहे हैं अगर हम चाहें तो इसको भी कम कर सकते हैं अभी कहीं पर जादा आ रहे हैं कहीं पर कम आ रहे हैं इसके लिए हम यहाँ पर expression में जाएंगे अपने और यहाँ पर इसके end में हम लिखेंगे dot value to fix basically कमांड है लेकिन इसके लिखने का तरीका क्योंकि programming involved है पूरी value के बाद हम एक और dot डालेंगे two लिखेंगे fixed f बढ़ा होगा caps में आप देख रहे हैं कि वो इस वक्त आपको दे भी रहे वहाँ पर और इसके बाद हम यहाँ पर bracket add करेंगे और इसके अंदर जो हम value डालेंगे क्योंकि value हम fix कर रहे हैं यहाँ पर expression था हमारा अगर मैं यहाँ पर two डालता हूँ value तो इस व points के आगे जो number आ रहे थे वो सिर्फ two हो गए है तो यह जो value two fix की जो command है यहाँ जो expression है इसकी वजह से यहाँ पर आपके पास सिर्फ दो आ रहे हैं अगर मैं इसको one कर दूँगा तो आप देख सकते हैं कि one के बाद मैं यह पर click करूँगा खाली जगा पर और इसके बाद आ से zero कर देंगे तो आप देखेंगे कि इस वक्त वो point ही decimal point आपका फतम हो जाएगा और one की जगा मैं यहाँ पर zero किया और इस वक्त हमारी animation है उसमें वो सिर्फ जो counter है centrally जो align था इस वक्त सिर्फ वो चल रहा है one से लेके 10 तक तो यह इसलिए भी आप कर सकते हैं कहीं पर जिसमें अगर आपको कोई इस तरह की चीज चाहिए क्या गया आपको दो points में भी चाहिए या पर तीन में चाहिए तो आप यहाँ पर expression की थुरू इसको modify कर सकते हैं और इसमें मैं कुछ अगर add करना चाह रहा हूं मैंने plus का यह sign लगाया और अब मैं इस पर quotation marks add करूँगा shift के साथ तो इस वक्त आपके पास quotation marks add हो चुके हैं अगर मैं इसके बीच में percentage का sign यहाँ पर type कर दूँँ और हम इसको यहाँ क्लिक करें तो आप देख सकते हैं कि आपके पास exactly percentage का sign add हो चुका है इस command की वज़ज़ से कि हमने इसको मजीद modify किया इस expression को plus और inverted comma में जो भी ह हमने यहाँ पर लिखा वो वहाँ पर add हो गया तो अगर आपको बीच में space देनी हो तो आप इस quotation marks के बीच में दुबारा इसको आप double click करेंगे और यहाँ पर आप अगर इस space दे देंगे आप दो space दे दें ताकि ज़्यादा गैप बन जाए और मैं यहाँ खाले जगा फिर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि क्योंकि space पार हमने दो space दी थी यहाँ पर inverted commas के बीच में तो यहाँ पर भी आपके पास space add हो चुकी है और further अगर मैं इसको align भी करना चाहूं तो मैं दुबारा से alignment में इधर जाके इसको align कर सकता हूं क्योंकि पहले इसने एक digit के हिसाब से इसको centrally align किया था और अब मेरे पास point be add हो गया है दो digit यह है और साथ में मेरे पास यह space bar और साथ में मेरे पास यह percentage be add है इसका एक हम space कम कर देते हैं ताकि थोड़ा close हो जाए और further इसको हम दुबारा align कर देते हैं तो आपने देखा इस तरीके से हमने एक यह counter ब कि इसने 10 second तक हमने इसको space दिया कि एक second में एक value move हो रही है और 10.00 बचा के यहां पर यह पूरा हुआ इसके बाद आगई animate नहीं हो रहा तो यह तो था एक basic expression का I'm sure overview आपको कुछ clear हुआ होगा कि किस तरीके से expression काम करते हैं और obviously यह complex शरूर है आप देख सकते हैं कि हमने इ इस पर different command देनी है लेकिन आप अगर थोड़ा सा इस चीज को भी notice करें कि इन छोटी छोटी चीजों से आप बड़े जबदस result अचीव कर सकते हैं सिर्फ आपको अगर थोड़ा सा idea हो इन चीजों का तो आपके लिए काफी असानी हो सकती है अपनी complex animation बनाने में हम कुछ और भी expression इस पर try करते हैं और किसी shape पर हम कुछ try कर लेते हैं क्योंकि आपको पता है जिस तरह कि कोई भी values जो animate हो सकती है वहाँ पर expression आपका काम कर सकता है मैं यहाँ पर shape add कर लेता हूं maybe मैं यहाँ पर simple एक rectangle यहाँ पर लेता हूं और इसको मैं इसके नीचे यहाँ पर नीचे इसको भी हम यहाँ से थोड़ा सा इसको इसके हिसाब से align कर लेते हैं इस shape में मेरे पास यहाँ पर option है कि fill की और अगर मैं यहाँ पर expression apply करता हूं इसके fill में इसके color में और मैं चाता हूं इसके color change हो यहाँ पर हम अब color पर एक लगाते हैं expression alt के साथ मुझे click करना होगा इस stop watch के उपर अब देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास option आ गई है कि आप यहाँ पर अपना expression है उसको लिख सकते हैं तो हम randomly color change करते हैं और random अगर मैं यहाँ टाइप करूँ तो यह मेरे पास यह option भी आ गई है मैं aspect लिख कर देता हूं लेकिन further मुझे values को change करना है तो इसके अ से इलावा मुझे यहाँ पर square bracket में type करना होगा अपनी color की values क्योंकि यह programming का एक इसमें तरीका है इस तरीके से जावा स्क्रिप्ट के तुरू और अगर मैं यहाँ पर randomly change कर रहा हूं और यह मैंने different values दी है color की जो होती है उसके हिसाप से मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं इस वक्त यह values quickly change हो रही है अगर मैं इन values को यहाँ पर change करूँ मतलब मैं 1 की जगा अगर कर देता हूं 6, 0 की जगा हम यहाँ पर कर देते हैं 1 और 8 की जगा 25 और आगे 12 भी तो इस वक्त कलर जो है वो आपके थोड़े से different आपको नज कलर पर काम कर रहे हैं और रेंडमली हम इस पर एक और change करके देखते हैं आपको फिर control आपका होगा कि आपके इस तरीके से आपके colors चेंज करना चाहते हैं अभी हमने randomly apply किया था even के expression भी यह random ही है और आगे हमने color की values दी वो भी हमने फिलहाल random ही colors की values दी हैं तो इस तरीके से आप expression से बहुत सारा काम कर सकते हैं विगल expression सबसे अच्छी एक बड़ी example है कि आपको पता लग जाएगा किस तरीके से वो आपका time save कर सकता है और further अगर थोड़ा सा इसको मजीद complicated करते जाएं तो आपने graphs में पाई charts में और और बहुत सारी चीज़ों में इसको utilize कर सकते हैं अगर आप इसको प्रोग्रामिंग को जावा स्क्रिप्ट को उस तरह से नहीं जानते तो again मैं बता रहा हूं कि कोई मस्ता नहीं है आप कुछ basic command याद रखते वे कुछ इसके अंदर built-in जो expressions हैं उनके थ्रूबी काम करते वे आप बहुत सारी चीज़े अचीफ कर सकते हैं इसके practice करें इसको explore करें मुझे अमीद है कि जब आप practice करेंगे तो बहुत सारी चीज़े आपको और भी पता लगती जाएंगी और आपका command बजीद बेतर होती जाएगी expression पर और further lectures में हम और चीज़े के अपर बात करेंगे अब याप अपनी practice continue रखें